Pakistan cricket में इस समय हड़कंप मचा हुआ है। टीम के तेज गेंदबाज शाहीन अफरीदी का एक निजी वीडियो सोशल मीडिया पर लीक हो गया है। यह वीडियो ऐसा है जो हम आपको नहीं दिखा सकते। बताया जा रहा है कि टिकटॉक स्टार हरीम शाह ने शाहीन के इस वीडियो को इंटरनेट पर लीक किया है। जब उनका नाम इस मामले में सामने आया तो हरीम शाह ने अपनी सफाई भी दी है। उन्होंने बताया है कि उनका कोई भी फेसबुक या फिर ट्विटर अकाउंट नहीं है। जिस अकाउंट से वीडियो शेयर किया गया है वह फेक अकाउंट है, वह सिर्फ टिकटॉक चलाती हैं।
अस्सलाम वालेकुम गाइस, ट्विटर पे मेरे फेक अकाउंट बने हुए हैं जो कि मैं यूज़ नहीं कर रही और पता नहीं मेरी तरफ से कौन ट्वीट कर रहा होता है। मेरा किसी भी ट्विटर अकाउंट से कोई लेना देना नहीं है। सो मेरी तरफ से आ, किसी को कोई भी ट्वीट कभी भी नहीं हो सकता क्योंकि मैं करती नहीं।
गाइस, हम दोनों के ट्विटर अकाउंट नहीं है, हमारे जस्ट इंस्टा अकाउंट है और टिकटॉक अकाउंट है, बाकी हमारा कोई अकाउंट नहीं है। अगर तो फेसबुक अकाउंट भी नहीं है तो अगर कोई ट्वीट वगैरह कर रहा है तो वो खुद से कर रहा है, हम दोनों के अकाउंट नहीं है। Thank you.
वायरल वीडियो में जिस शख्स को शाहीन अफरीदी बताया जा रहा है वह वीडियो कॉल पर किसी महिला को अपने प्राइवेट पार्ट्स दिखाते हुए नजर आ रहा है। वहीं सोशल मीडिया पर शाहीन अफरीदी के इस वीडियो के बारे में कुछ लोगों ने कहा है कि यह हरकत उनके क्रिकेट करियर को बर्बाद करने के लिए की गई है। वैसे अब तक ना तो इस वीडियो पर शाहीन अफरीदी ने कोई बयान दिया है और ना ही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इसकी कोई चर्चा की है। शाहीन अफरीदी पाकिस्तान के उभरते हुए तेज गेंदबाज हैं जो उन्होंने विश्व कप 2019 में 16 विकेट लेकर साबित किया था। 19 साल और 90 दिनों की उम्र में शाहीन ने बांग्लादेश के खिलाफ 6 विकेट लेने का कारनामा किया था। विश्व कप में 5 विकेट लेने वाले वे सबसे युवा तेज गेंदबाज हैं। अब देखते हैं कि वीडियो वायरल होने के बाद शाहीन अफरीदी का क्या रिएक्शन सामने आता है। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाएं और इसे अभी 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 सब्सक्राइब करें।